आप आप लोग आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए। मेरे तक आवाज आ रही है।
जो अंधभक्त अब तक आई स्टैंड विद इसराइल का झंडा लगाकर खड़े थे, ऐसे अंधभक्तों को भारत की सरकार ने तगड़ा झटका दिया है। भारत न सिर्फ़ Palestine के साथ है, बल्कि उसके लिए मदद भी भेज रहा है। आज भारत ने Palestine के लिए उनचालीस टन सामान भेजकर भक्तों को मिर्ची लगा दी है। अब तक जो अंधभक्त भारत सरकार से इजराइल जाकर इजराइल की तरफ़ से लड़ने के लिए वीज़ा मांग रहे थे, ऐसे भक्तों के सीने पर मोदी सरकार ने मदद वाली बुलडोजर चला दी है। ऐसे में भक्तों के घर में रोना धोना मचा हुआ है। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं खबर अड्डा और मैं हूँ आपके साथ सुम्बुली रम। भारत Palestine की मदद कर रहा है। मदद के तौर पर भारत ने Palestine के लिए राहत सामग्री भिजवाई है। ये राहत सामग्री मिस्र के रास्ते Palestine पहुंचाई जाएगी। इसको लेकर विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। बता दें कि गुरुवार 19 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Palestine के राष्ट्रपति महमूद अब्बास के बीच बात हुई थी, जिसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने मदद भेजने का आश्वासन दिया था। भारत Palestine की मदद के लिए कुल 38.5 टन की राहत सामग्री भिजवा रहा है, जिसमें 6.5 टन मेडिकल सहायता का सामान है और 32 टन आपदा में काम आने वाला सामान है। न्यूज़ एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक मेडिकल सहायता के तौर पर पेन किलर जैसी कुछ ज़रूरी दवाइयाँ हैं, साथ ही कुछ सिरप भी हैं, ज़रूरी सर्जिकल इक्विपमेंट्स भी भेजे गए हैं। वहीं आपदा में काम आने वाले सामान में भारत Palestine के लिए टेंट, स्लीपिंग बैग, ट्रैम्पोलिन, रोज़मर्रा में काम आने वाला सैनिटरी का सामान है, पानी साफ़ करने वाली टैबलेट समेत और भी कई ज़रूरी सामान भिजवा रहा है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने भी ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय वायुसेना के सी सेवनटीन विमान के ज़रिए भारत Palestine को मदद पहुंचाएगा। ये विमान मिस्र के अल अरिश हवाई अड्डे पर पहुंचेगा, जहाँ से रफा बॉर्डर के ज़रिए राहत सामग्री को Palestine पहुँचाया जाएगा। दोस्तों, शनिवार 21 अक्टूबर को गाजा पट्टी में मदद पहुँचाने के लिए मिस्र का रफा बॉर्डर खोला गया था। इस दौरान 20 ट्रक राहत सामग्री लेकर Palestine गए थे। WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल ने बताया कि Palestine में अभी जो राहत सामग्री पहुँच रही है, अभी वहाँ उससे कहीं ज़्यादा राहत सामग्री की ज़रूरत है। साथ ही उन्होंने बताया कि राहत सामग्री पहुँचाने के लिए एक सुरक्षित रास्ते की भी ज़रूरत है। Palestine के राष्ट्रपति महमूद अब्बास से बात करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गाजा पट्टी के अल अहली अस्पताल पर हुई बमबारी में जान गंवाने वाले लोगों के प्रति शोक जताते हुए इलाके में आतंकवाद, हिंसा और बिगड़ती सुरक्षा व्यवस्था पर चिंता जताई थी और कहा था कि भारत इजराइल Palestine मुद्दे पर लंबे समय से चले आ रही अपनी नीति पर टिका रहेगा। जैसे भारत ने Palestine की मदद के लिए उनचालीस टन सामान भेजा, उससे भक्तों के सीने पर सांप लौट चुका है। एक भक्त ने लिखा, हिंदुओं आपके गले काटने वालों को मोदी जी आप ही के पैसों से सहायता भेज रहे हैं। यही हिंदू राष्ट्र के लिए वोट दिया था।
एक और भक्त लिखता है कि आतंकवादियों को मदद पहुँचा रहे हो, मैं आपको कभी मन से माफ़ नहीं करूँगा। तो एक और अंधभक्त लिखता है कि मौलाना मोदी देश का पैसा जिहादी मुल्लों के ऊपर लुटा रहा है। तो भारत ने जैसे ही Palestine के लिए मदद भेजी है तो सबसे ज़्यादा रोना धोना उन भक्तों के घर पर मचा हुआ है जो इजराइल का झंडा ढो रहे थे। तो भारत सरकार के इस ऐतिहासिक कदम पर आप क्या सोच रहे हैं, हमें कमेंट कर ज़रूर बताएँ। और हमारी फ्री जर्नलिज्म को आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, वो तभी होगा जब आप जितना ज़्यादा ज्वाइन का बटन इस्तेमाल कर हमारे मेंबर बनेंगे और इससे हमारी हौसला अफजाई करेंगे। साथ ही अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो Khabar अड्डा को फॉलो कर लीजिए।